क्या बहन मीसा ने दोनों भाईयों की लड़ाई खत्म करा दी है। दरसल इससे पहले तेजस्वी ने जिस तरह खुद ही अपनी ही पाजे के खलाफ मोर्चा खुल रखा था उससे तेजस्वी भी काफी परिशान थे। बड़े भाई तेजप्रताप के बागी अंदास से पूरा यादव खांदान सकते में था। मा रावडी देवी ने भी तेजप्रताप को मनाने की खुब कोशिशे की थी लेकिन सारी बातें बे असर रहीं। और अब ऐसे में बहन मीशा भारती का नामांकन दोनों भाईयों को करीब ले ही आया। गुरुवार 25 अपरेल को करीब 12 बचे मीशा भारती अपने आवाज से मारावडी देवी के साथ नामांकन के लिए निकली। मीशा के हाथ में जेल में बंद पिता लालुयादव की एक तस्वीर थी। मीशा अपने काफिले के साथ नामांकन के लिए निकल ही रही थी कि तभी वो हुआ जिसकी उमीद किसी को नहीं थी। दरजल जब कारेकरता स्वागत के लिए उनकी दाहा देख रहे थे तभी उन्होंने वो नजारा देखा जिसे देखकर सभी हैरान रह गए। जहां ये नजारा देखकर कुछ लोग हैरान थे तो वहीं कुछ लोगों की खुशी का ठिकाना नहीं था। इसे देखकर ये कहना गलत नहीं होगा कि दोनों भाईयों को मिलाने में बहन मीशा भारती ने एहम भूमी का निभाई है। बता दे कि मीशा भारती ने गुरुवाग को बिहार के बाचली पुत्र सीथ के लिए नामंगन दाखे किया। यह मीशा का मुकाबला बीजेपी के राम किरपाल यादव और कॉंग्रेस प्रत्याशी शत्रुवन सिना से होना है। मगर फिलहाल, तेज प्रताप और तेजस्पी के फिर से एक साथ आने पर आप क्या सोचते हैं बताईए अपनी राए कमेंट सेक्शन में। और पुर्वांचल की ऐसी ही लगतार ताजा अपडेट्स के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल पुर्वांचल लाइब को।